हमारे साथ हमारे पड़ोसी मुल्क से मेहमान बाई चांस गुजरते गुजरते मिले हैं, तो भाई इनसे पूछते हैं कि कैसा आना हुआ, वीज़ा कैसे मिल गया आपको। वीज़ा तो बड़ा डिफ़िकल्ट मिलता है, वीज़ा तो देते ही नहीं है हमारे जो कि दोनों मुल्क, इधर से जाने वाले को भी और उधर से आने वाले को भी। इनको वीज़ा कैसे मिल गया और यहाँ पर आकर इस टाइम हम बैठे हुए हैं अनारकली बाज़ार के अंदर, और इन्हें लोग कैसे लगे, खाने कैसे लगे, सारी बातें पूछेंगे और डिफरेंस भी करेंगे कि वहाँ पर क्या डिफरेंस देखी और यहाँ पर क्या देखी, डेवलपमेंट कहाँ पर ज़्यादा है, वहाँ पर ज़्यादा या यहाँ पर ज़्यादा देखी, क्या चीज़ें देखी जो कि यहाँ पर, जो वहाँ पर चीज़ें यहाँ पर भी होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। इन सारी बातों के बारे में रैंडम सारी बातें करेंगे। Sir welcome to Pakistan.
Thank you ji, thank you.
Sir कैसा लगा आके?
बहुत अच्छा लगा। पर आपको मैं एक बात बता दूं कि मेरा पहला विज़िट नहीं है, मैं कई बार आ चुका हूं।
और ज़बरदस्त।
हाँ, इसलिए बार बार आता हूं। और आपने वीज़ा की बात अभी की, ये वीज़ा लेना आसान नहीं है, मगर मैं उन खुशकिस्मत लोगों से में से हूँ, गिनता हूँ, जो इस टाइम तो देखिए मैं फैज़ फेस्टिवल के लिए आया हूँ, सो मैं उसका डेलीगेट हूँ, इसलिए आया हूँ। पर मैं कई बार, कुछ दोस्त लोग हैं जो मुझे स्पॉन्सर करते हैं, मैं आ जाता हूँ यहाँ। जी।
अच्छा, स्पॉन्सर करे तो मिल जाता है इजीली।
बहुत आसानी से नहीं, मगर मिल जाता है।
सर अपना नाम बता दीजिएगा, मुझे भी नहीं पता अभी तक।
सुकीरत आनंद है।
सुकीरत आनंद है, ज़बरदस्त यार नाम। हमारे यहाँ पर ना बहुत बहुत कम यूनिक ऐसे नाम सुनने को मिलते हैं, क्योंकि आपने देखा होगा मेजोरिटी यहाँ पर मुसलमान की है, तो इस तरह के नाम बहुत कम सुनने को मिलते हैं। और मैं आपके तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे इस काबिल समझा कि आपने मेरे साथ बात करने के मुझे काबिल समझा, आप मेरे साथ बात कर रहे हैं।
जी।
तो सर बात करने का पर्पज़ ये कि आप जो देखा होगा कि क्या यहाँ पर आकर बॉर्डर के पास जब आप गुजर रहे थे, पहला जब विजिट था आपका, और आपका जो विजिट है पहला विजिट कब था, और आप जो आप विजिट किया क्या डिफरेंस देखा आप?
मेरा पहला विज़िट 2002 में था। तब मैं एक सहाफ़ियों की कॉन्फ्रेंस के लिए आया था।
ज़बरदस्त
तब मैं लाहौर नहीं आया था, मैं सीधा कराची आया था। अब देखिए, कराची और लाहौर में एक बुनियादी फ़र्क तो है।
जी,
यहाँ हर वक्त पंजाबी सुनने को मिलती है और लाहौर मुझे अमृतसर और दिल्ली के मिक्सचर की याद करवाता है। कराची में आया था, कराची उर्दू बोलने वाला शहर है, सिंधी बोलने वाला शहर है, और कराची में मुझे बम्बई जैसा लगता था कराची।
ज़बरदस्त
पर ये बात मैं आपको इसलिए कहना चाहता हूँ कि आप कहीं भी जाओ, आपको असल में याद ही आता है कि आपको कोई ना कोई, आप भी अगर हिंदुस्तान आए, आपको मौका मिले, आप किसी शहर में होंगे, आपको पाकिस्तान का कोई शहर याद आएगा।
जी, ज़रूर सर, मैं तो आना चाहता।
जिस तरह मुझे यहाँ के हिंदुस्तान के शहर याद आते हैं, क्योंकि लोग भी वैसे ही हैं, सब कुछ वैसा ही है, गुर्बत भी वैसी ही है और अमीरी भी वैसी ही है, जिसमें मुझे लगता है कि थोड़ा होना चाहिए कि इतने लोग अमीर भी ना हो और इतने गरीब भी ना हो, जैसे यूरोप में हो गया है कि मिडिल क्लास बड़ी हो गई।
अच्छा
अगर ऐसा हो जाए तो दोनों मुल्कों के लिए बहुत अच्छा है।
ज़बरदस्त। आपने गुर्बत की बात की, जब आपने देखा, मैं टॉपिक बाद में कुछ और करना चाह रहा था, लेकिन आपने डेवलपमेंट देखी होगी, कहाँ पर इस टाइम ज़्यादा देखी, यहाँ पर कि वहाँ पर जहाँ पर आप रहते हैं?
जी।
आप कौन सी सिटी में रहते हैं?
मैं देखिए जलंधर में रहता हूँ, जो जलंधर लाहौर के मुकाबले में बहुत छोटा शहर है, क्योंकि लाहौर मेरा ख्याल 2 करोड़ की आबादी है, जलंधर की 25 लाख भी नहीं है।
जी जी जी
पर यह कि पिछले 20-30 साल में हिंदुस्तान ने तेज़ी से तरक्की की है। मैं 20-30 साल इसलिए कह रहा हूँ कि ये सिर्फ पिछले 10 साल में नहीं हुआ, ये 90 के बाद शुरू हो गया था।
हाँ, 90 के बाद।
हाँ, और पिछले 30 साल में हमने काफ़ी तरक्की की और मुझे लगता है कि पाकिस्तान ने पिछले कुछ सालों से उस रफ्तार से तरक्की नहीं की जिस तरह कर सकता था।
IT में बहुत आगे। बिल्कुल सही बात सर।
जी
कैसे देखते हैं आप, जब आप देखते हैं कि अगर इन्फ्लेशन रेट की बात करें तो हम थोड़ा आगे निकल गए हैं, पीछे दोबारा थोड़ा पीछे आकर मैं पूछता हूँ आपके, जब यहाँ पर लोगों को आपने बताते हैं कि मैं इंडिया से आया हूँ तो लोगों का क्या रवैया होता है आपके साथ? क्या पीसफुली मिलते हैं या लोग कहते हैं कि भाई चल चल आगे बढ़? और जिस तरह से हमें रिप्रेजेंट किया जाता है बॉलीवुड की मूवीज़ के अंदर कि पाकिस्तान के तो हर बंदा ही बम बांध कर घूम रहा है, हर बंदे के पास असला है, तो क्या इस तरह की थोड़ा सा आप इसको थोड़ा एलिबरेट करेंगे पब्लिक के लिए?
देखिए, हाँ देखिए, पहली बात तो यह है कि आपने दो किस्म के सवाल पूछे, मैं बारी बारी जवाब देता हूँ।
जी
पहली बात तो यह है कि मेरे साथ हमेशा बहुत ही पुरखलूस मिले हैं मुझे लोग, और मैं बैकग्राउंड से सिख हूँ पर मैं पगड़ी नहीं बांधता, और कभी कभी तो मुझे लगता है कि पाकिस्तान आते टाइम मुझे पगड़ी भी बांध लेनी चाहिए, पर बिना पगड़ी बांधे भी मुझे जब उन्हें पता चलता है, देखिए मैं शक्ल से नहीं पता चलता मैं हिंदुस्तानी हूँ, मेरे कोई लिखा थोड़ी हुआ है माथे पे इंडिया से आया हूँ, पर जब मैं किसी को पता चलता है कहीं मैं कोई पेमेंट करता हूँ या मेरी ज़बान से कोई ऐसा जिससे लफ्ज़ निकल जाता है जिसे हम शब्द कहते हैं, तो समझ जाते हैं, तो लोग पूछते हैं आप इंडिया से आए, एकदम से उनका बहुत ही बेहतर हो जाता है कि आइए चाय पीजिए।
हाँ <laughs> सही बात, नहीं पता चलता, पता नहीं चलता, सही बात है। नहीं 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 पता, अभी इन्होंने मुझे बताया, कट कर रहा हूँ सॉरी, लफ्ज़ निकल जाता। हाँ जबरदस्त।
और मुझे पता है अगर मैं पगड़ी बांध दूँ तो मुझे शायद मुफ्त भी आप खाना खिलाना शुरू कर दे।
नहीं सर, हम वैसे भी आपको मुफ्त खाना खिलाएंगे, टेंशन लेनी उसकी।
<laughs> नहीं नहीं, मैं मजाक कर रहा हूँ।
अच्छा।
Thank you for being here.
बहुत बहुत धन्यवाद।